के इसमें जा रहे हैं और ये चारों तरफ आग लग गई है। लंगूरी गांव है और हमारी एम्बुलेंस निकल नहीं पा रही है। यहाँ पूरा आग लग गया है, सिलेंडर भी ऑन है, ऑक्सीजन पे है पेशेंट। Oh my God.
Uttarakhand के जंगलों में इन दिनों आग ने तांडव मचाया हुआ है। बता दें कि आग अब रिहायशी इलाकों तक पहुंच चुकी है और आज एक सौ आठ एम्बुलेंस इस आग की चपेट में आ गई। ये एम्बुलेंस अस्थमा के मरीज को ऑक्सीजन पर बेस हॉस्पिटल kotdwar ला रही थी। इस दौरान ही एम्बुलेंस आग की लपटों के बीच फंस गई। चलिए तो अब आप इस घटना की पूरी डिटेल जान लीजिए। बता दें कि शुक्रवार को द्वारीखाल ब्लॉक से एक एक सौ आठ एम्बुलेंस अस्थमा के एक मरीज को बेस हॉस्पिटल kotdwar ले जा रही थी और इस दौरान एम्बुलेंस तीनूखाल के समीप जंगल में लगी आग की चपेट में फंस गई, जिसके बाद एक सौ आठ सेवा में तैनात इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन ने कंट्रोल रूम से संपर्क कर आग से बचने की सहायता मांगी। जानकारी है कि इस जगह पर एम्बुलेंस बीस मिनट तक आग की लपटों के बीच फंसी रही, जिसके बाद एम्बुलेंस के ड्राइवर ने सूझबूझ दिखाते हुए आग की लपटों के बीच से एक सौ आठ सेवा को निकाला और मरीज को बेस हॉस्पिटल kotdwar पहुंचाया। अब वहां अस्थमा के मरीज का इलाज चल रहा है। uttarakhand में इन दिनों ऐसी कई घटनाएं सामने आ रही हैं, जिसका संबंध सीधे जंगलों में आग से है। जंगल तो आग से खाक हो ही रहे हैं, लेकिन इससे जो जनधन की हानि हो रही है उसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। राज्य में अब तक आग लगने के सात सौ उनतीस घटनाएं हो चुकी हैं, जिसमें दो हज़ार आठ सौ इकतीस हेक्टेयर जंगल प्रभावित हुए हैं। वहीं इस आग से लाखों का नुकसान भी हो चुका है। Bureau report, nation one.